बच्चों कि मैंने आपसे अभी क्या कहा कि, हाँ क्या कहा मैंने आपसे कि ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स किस तरह से बनता है। मान लो हमारे पास मेटल है, मान लो हमारे पास मेटल है और आपको पता होगा कि मेटल के पास कौन से ऑर्बिटल होते हैं, बोलो। मेटल के पास होते हैं डी ऑर्बिटल और डी ऑर्बिटल में होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। हाँ या ना बताओ जल्दी, ये बात सब एग्री करते हो। हमारे पास जो भी मेटल्स है उन डी, उन मेटल्स में डी ऑर्बिटल है और डी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन्स है, सब एग्री करते हैं, बोलो हाँ या ना, मैसेज करके बताओ, जल्दी से बता दो, जल्दी बता दो। सबको अच्छे से पता है कि सर देखो कि सर हमारे पास ये तो लिगैंड थे, छह ligand, one two three four five six. अब इनको जैसे मेटल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज दिखा, ये भागते भागते पास आ गए, that is primary interaction, that is primary interaction. लेकिन जैसे लिगैंड बहुत पास गए, सुनना अच्छे से, जैसे ही लिगैंड बहुत पास गए, पास जाने के बाद लिगैंड्स को पता चला अरे भाई इसके पास तो इलेक्ट्रॉन्स है, अरे भाई इसके पास तो इलेक्ट्रॉन है, तो यहाँ पे रिपल्शन बढ़ेगा। मतलब एक तो first of all primary interaction हो रहा है यहाँ पे, प्राइमरी इंटरेक्शन हो रहा है यहाँ पे, और दूसरा जो इंटरेक्शन होगा वो सेकेंडरी इंटरेक्शन होगा। आप डिफरेंस समझो, प्राइमरी इंटरेक्शन तब होगा जब लिगैंड्स, जब लिगैंड्स मेटल से दूर होंगे। जैसे लिगैंड मेटल के पास आए कौन सा इंटरेक्शन होगा बच्चों, तब जाके होगा सेकेंडरी इंटरेक्शन। बोलो क्लियर है? लिगैंड्स पास आने के बाद होगा सेकेंडरी इंटरेक्शन और सेकेंडरी इंटरेक्शन में रिपल्शन होगा due to electron present in metal. बोलो क्लियर है सबको? दो चीजें, प्राइमरी इंटरेक्शन बोले तो फार फील्ड, सेकेंडरी इंटरेक्शन बोले तो नियर फील्ड। कहां पे अट्रैक्शन होगा कहां पे रिपल्शन होगा सबको समझ में आया? बोलो क्लियर है? आइए थोड़ा सा मेटल के डी ऑर्बिटल की तरफ चलते हैं। मान लो ये मेटल का डी ऑर्बिटल है, ये one two three four five. अब देखो ये था ग्राउंड स्टेट जब मेटल के पास कोई नहीं था, जब मेटल प्लस टू में था। जैसे ही लिगैंड्स उसके तरफ आए, ये जो डी ऑर्बिटल थी ना बच्चों, ये एक्साइटेड हो गई, ये डी ऑर्बिटल इसकी एनर्जी बढ़ गई और एनर्जी बढ़ने के बाद ये ग्राउंड स्टेट से कहां पे चले गए, एक्साइटेड स्टेट में। They are excited कि अब हमारे पास आ रहे लिगैंड्स। मैं सारी चीजें क्लियर कर दूंगा, थोड़ा सा वेट कर दो। अब हमारे पास लिगैंड आ रहे तो हमारी, हम मतलब अरे बॉन्ड बनाने के लिए थोड़ी बहुत एनर्जी आपको देनी पड़ती है, ऐसा नहीं कि तो ये जो डी ऑर्बिटल है ना इसकी एनर्जी आप थोड़ी सी क्या कर, इसको थोड़ा सा एक्साइटेड स्टेट में ले जाओ। अब एक्साइटेड स्टेट में ले जाने के बाद क्या होगा सर, तो कुछ नहीं होगा, अब होगा रिपल्शन। देखो ये जो था ना यहाँ पे, ये था प्राइमरी इंटरेक्शन, ये था प्राइमरी इंटरेक्शन, ये दिख रहा है ना आपको, या फिर मैं इसको बोलूंगा फार फील्ड, इसको बोलूंगा फार फील्ड। मतलब जैसे लिगैंड्स दिखे मेटल को, मेटल एक्साइटेड हो गया ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट, यानी कि फार फील्ड। अब जैसे लिगैंड पास आने लगे, अब मुझे बताओ क्यूब के अंदर क्यूब के अंदर लिगेंड्स कहाँ से अप्रोच करोगे? तो आप बोलोगे सर देखो, या तो लिगेंड ऊपर से आएगा ऊपर के फेस से, या तो लिगेंड इधर के फेस से आएगा, या इधर के फेस से, लेकिन फेस सेंटर से आएँगे छह लिगेंड, नीचे ऊपर सब जगह से, मतलब लिगेंड आएँगे फेस सेंटर से, और जैसे फेस सेंटर से लिगेंड आए, अब मुझे बोलो, मुझे बोलो फेस सेंटर से अगर लिगेंड आ रहे तो रिपल्शन कौन से ऑर्बिटलों में ज्यादा बढ़ेगा? रिपल्शन कौन से ऑर्बिटलों में ज्यादा बढ़ेगा, एक्सियल और नॉन एक्सियल ऑर्बिटल? बोलो, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स हो गए। सुनो अच्छे से भाई, अच्छे से सुनना बच्चों, अच्छे से देखो मैं क्या बता रहा हूं। हमारे पास क्यूब है, उस क्यूब के अंदर, उस क्यूब के अंदर पाँच डी ऑर्बिटल है, मैंने पढ़ा है आपको। उस पाँच डी ऑर्बिटलों में से सबके अंदर इलेक्ट्रॉन है। तो अब मुझे बताओ ज्यादा रिपल्शन कौन से डी ऑर्बिटल फील करेंगे? लिगैंड्स जैसे पास आएँगे कौन से डी ऑर्बिटल ज्यादा रिपल्शन फील करेंगे, मुझे बताओ मैसेज करके। Which d orbital feels more repulsion, बताओ जल्दी, क्लियर बताओ, कौन से डी ऑर्बिटल ज्यादा रिपल्शन फील करेंगे फेस सेंटर से लिगेंड आने के बाद, एक्सियल और नॉन एक्सियल। तो दो एक्सियल थे, सुनना अच्छे से, जो एक्सियल थे उनको रिपल्शन ज्यादा होगा। लिगेंड अगर एक्सिस से आ रहे हैं ना, तो मैंने बोला था जिनके लोब, जिनके लोब कहाँ पे है बच्चों, जिनके लोब फेस मतलब क्यूब के फेस की तरफ है और ज्यादा रिपल्शन फील करेंगे, और रिपल्शन होगा तो उनकी एनर्जी बढ़ेगी और डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग हो जाएँगी। याद रखना, ये हमारे d x square minus y square, ये हमारा डी जेड स्क्वायर, इन दोनों की एनर्जी क्यों बढ़ी समझ में आया। और दूसरी तरफ हमारे पास कौन आ जाएगा देखना, दूसरे हमारे कौन से ऑर्बिटल आ जाएँगे नीचे की तरफ, नीचे की तरफ कौन से ऑर्बिटल आ जाएँगे, d x y, d y z, d x z. समझे या नहीं समझे जल्दी बताओ। नॉन एक्सियल नीचे की तरफ क्यों गए, एक्सियल ऊपर की तरफ क्यों गए, सबको क्लियर है। आइए थोड़ा सा और अच्छे से समझते हैं। अब तुम बोलोगे सर रिपल्शन तो सब ऑर्बिटलों को फील होगा ना, ऐसा थोड़ी कि एक ऑर्बिटल को फील हो रहा है। तो याद रखना, आप इस ग्राउंड स्टेट को देखो, इस ग्राउंड स्टेट को देखो और चेक करो। अभी इस ग्राउंड स्टेट से इसकी भी एनर्जी थोड़ी ज्यादा है और इसकी भी एनर्जी थोड़ी ज्यादा है, समझे अभी अच्छे से। लेकिन सबसे ज्यादा रिपल्शन कौन फील करेंगे, d x square minus y square and d z square. And now इसीलिए स्प्लिटिंग होती है। और याद रखना इसीलिए स्प्लिटिंग होती है। स्प्लिटिंग का रीजन समझ में आया? जल्दी बताओ, स्प्लिटिंग का रीजन समझ में आया कि डी ऑर्बिटलों की स्प्लिटिंग क्यों होती है? Due to repulsion of ligand to the d orbital electron, इसीलिए डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग होती है। जे अब इसी को बोला जाता है नियर फील्ड, इसी को बोला जाता है नियर फील्ड या सेकेंडरी इंटरेक्शन, इसी को बोला जाता है नियर फील्ड। बोलो क्लियर है सबको? नियर फील्ड में स्प्लिटिंग होगी और फार फील्ड में स्प्लिटिंग नहीं होगी। प्राइमरी इंटरेक्शन में अट्रैक्शन होगा और सेकेंडरी इंटरेक्शन में रिपल्शन होगा। क्या यहाँ तक की बातें सबको क्लियर है? स्प्लिटिंग समझ में आई?
बोलो सबको क्लियर है? आगे बढ़े क्या? बहुत आगे बढ़ जाएँगे अभी। देखो अभी मैं एक एक चीज पढ़ा रहा हूं आपको। मान लो ये डी ऑर्बिटल थे ग्राउंड स्टेट के, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है ना। अब जैसे ही लिगेंड पास आएंगे ये थोड़े से एक्साइट हो जाएंगे, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। जैसे लिगेंड और पास आएंगे तो स्प्लिटिंग हो जाएंगे इस तरह से, ये नीचे दो, तीन ऊपर दो। ये ऑक्टाहेड्रल का केस चल रहा है बच्चों, कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स का केस चल रहा है, ठीक है। अब देखना, अब अच्छे से देखना, अब मैं क्या करता हूँ, बहुत अच्छे से सुनना, बहुत ज्यादा अच्छे से। देखो ये जो मैं एक लाइन मार रहा हूँ, देखो ये इसको बोला जाता है, इसको बोला जाता है बैरी सेंटर, इसको क्या बोला जाता है, बैरी सेंटर। अब दू-, दूसरी इंपॉर्टेंट बात, बैरी सेंटर क्या होता है, सुनो अच्छे से, it is, इसको बोला जाता है वेटेड एवरेज एनर्जी, एनर्जी। अब देखो इसका क्या मतलब है सर, वेटेड एवरेज एनर्जी का क्या मतलब है, आइए समझते हैं, सुनो। ओह ये क्या होगा, रुक जाओ। हाँ, वेटेड एवरेज एनर्जी को क्या मतलब है, आइए समझते हैं। देखो पहले बात, बैरी सेंटर दोनों का सेंटर पॉइंट है, मतलब जो एक्साइटेड स्टेट की एनर्जी है ना, सिंपल इसमें एक्साइटेड स्टेट की जो एनर्जी है ना, उसी को बोला जाता है बैरी सेंटर। अब देखो इंपॉर्टेंट बात समझो, बहुत अच्छे से देखो मैं क्या बताना चाहता हूँ। इन दोनों को डिफ-, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा ना बच्चों, इन दोनों का, इन दोनों का डिफरेंस है ना, उनको बोला जाता है delta O, splitting energy of octahedral complex. Delta O बोले तो क्या, डेल्टा ओ बोले तो splitting energy of octahedral complex. बोलो समझ में आया बच्चों? डेल्टा ओ का मतलब समझ में आया? डेल्टा ओ का मतलब, डेल्टा ओ होता है splitting energy of octahedral complex. Clear है सबको? स्प्लिटिंग एनर्जी का मतलब समझ में आया? ओके, आइए आगे बढ़ते, थोड़ा सा, थोड़ा सा आगे, मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज बढ़ा रहा हूं आपको। उसके बाद देखो, मान लो, बहुत अच्छे से समझो, मान लो ये ऑर्बिटल, देखो ये थी हमारी एनर्जी एवरेज, ये था हमारा एक्साइटेड। अब जो ये तीनों ऑर्बिटल जिस एनर्जी से नीचे आए हैं, देखो इन्होंने कुछ ना कुछ एनर्जी रिलीज की होगी, इसी एनर्जी को किसने एब्जॉर्ब किया, ये दोनों ने, और ऊपर चले गए। मतलब आपको डिफरेंस समझ में आया क्या? या फिर मैं ऐसे बोल सकता, या फिर मैं ऐसे बोल सकता, सुनो देखो इन, देखो हाँ यही सीख ठीक है आपके लिए, तीनों नीचे आने के वक्त इन तीनों ऑर्बिटल जैसे नीचे आए, इन्होंने एनर्जी क्या की होगी बोलो, रिलीज की होगी, वही एनर्जी ऊपर वाले ऑर्बिटल ने क्या की होगी, एब्जॉर्ब की होगी और ऊपर की तरफ गए होगे। मतलब मैं बोल सकता हूं ये जो एनर्जी है ना भाई, सुनो बहुत अच्छे से सुन लो, इसको थोड़ा बड़ा दिखा दो, बड़ा बड़ा सा देखो, इसको थोड़ा बड़ा दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखो, ये इसको, ये हो गए हमारे ऊपर वाले ऑर्बिटल और भाई ये हो गए हमारे नीचे वाले ऑर्बिटल। अब अच्छे से समझ में आएगा, देखो देखो ये हमारा बैरी सेंटर है, ठीक है। अब देखो जितनी एनर्जी इन तीनों ने रिलीज की होगी उतनी एनर्जी इन तीनों ने इन दोनों ने एब्जॉर्ब की होगी, समझे? समझ में आया?
बोलो क्लियर है सबको? किसने कितनी एनर्जी रिलीज की, कितने कितने एब्जॉर्ब की? तीनों ने जितनी रिलीज की होगी दोनों ने उतनी एब्जॉर्ब की होगी, इसीलिए वो ऊपर गए। अब देखो इन दोनों को डेल्टा, यहाँ के जो गैप है उसको बोला जाता है डेल्टा ओ। अब देखो यहाँ पे आपको मैं एनर्जी का थोड़ा सा डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा रहा हूँ, देखो अच्छे से। मान लो मेरे पास चार ऑर्बिटल है भाई, मेरे पास चार ऑर्बिटल है और चार ऑर्बिटल का ये हो गया एक और तीन में, मतलब तीन ऑर्बिटल नीचे आ गए बच्चों, या फिर मैं बोल सकता हूँ कि तीन ऑर्बिटल ऊपर की तरफ चले गए, मैं बोलूँगा तीन ऑर्बिटल ऊपर की तरफ चले गए और एक ऑर्बिटल नीचे की तरफ चला गया। तो आइए इसका एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करता हूं मैं, सुनो। टोटल ऑर्बिटल कितने थे? चार। टोटल ऑर्बिटल कितने हैं? चार। ऊपर कितने? ऊपर, ऊपर तीन है, तो नीचे मतलब माइनस थ्री बाई टू। देखो इसने कितनी रिलीज की होगी तो मैं वापस से बता देता हूं, इस एक ऑर्बिटल ने कितनी रिलीज की होगी तो मैं बता रहा हूं, सुनो। देखो कितना है टोटल ऑर्बिटल, कितने बोलो? चार। टोटल चार है। ऊपर कितने ऑर्बिटल है? तीन। ऊपर कितने? तीन। तो माइनस थ्री बाई फोर इसने रिलीज की होगी। और ऊपर वाले ने कितने एब्जॉर्ब की होगी बच्चों, ऊपर वाले ने? तो देखो मैं किस तरह से निकालता हूँ, प्लस एब्जॉर्ब बोलना, एब्जॉर्ब बोले तो प्लस। अब देखो टोटल ऑर्बिटल कितने हैं? चार, और नीचे ऑर्बिटल कितने? वन। समझे? ऊपर वाले हर एक ऑर्बिटल ने इतनी एनर्जी एब्जॉर्ब की होगी और नीचे वाले ऑर्बिटल ने इतनी एनर्जी रिलीज की होगी। समझे या नहीं समझे? बोलो जल्दी, बोलो जल्दी, क्लियर है सबको? किस तरह से लिखा, किस तरह से लिखा मैंने बोलो? माइनस थ्री बाई फोर और ऊपर plus one by one by four, किस तरह से लिखा समझ में आया? अब देखो मैं थोड़ा सा, अब आपको अगर मैं इसको थोड़ा सा और अच्छे से बताऊं ना, देखो हर एक ऑर्बिटल ने अगर इतनी एनर्जी एब्सॉर्ब की वन बाई फोर, देखो थोड़ा सा हम फाइव, फाइव से पढ़ते हैं, मतलब हमें जो काम का, हमें जो काम किया ना वहां से देखेंगे हम। मान लो फाइव ऑर्बिटल है, one two three four five. अब इस फाइव ऑर्बिटल में मैंने अभी बोला ऊपर की तरफ गए दो और नीचे की तरफ गए कितने बोलो? तीन। तो मुझे एक बात बताओ अभी रिलीज कितनी हुई होगी? तो आप बोलोगे सर देखो टोटल ऑर्बिटल कितने थे? सर पांच थे, रिलीज बोले तो माइनस, और ऊपर की तरफ कितने हैं? सो टू, तो minus two by five delta O release हुई, minus two by five delta O release हुई। अब ऊपर देखो एब्जॉर्ब कितनी हुई, तो आप बोलोगे सर देखो प्लस, आप बोलोगे सर प्लस, टोटल कितने बोलो? टोटल तो सर पांच है, और नीचे की तरफ कितने तो थ्री, तो plus three by five delta O absorb हुई और minus two by five release हुई। समझे अभी? बोलो क्लियर है सबको? मैसेज करो एनर्जी का, एनर्जी किस तरह से निकालेंगे हर ऑर्बिटल के लिए, बोलो क्लियर है? थोड़ा और अच्छे से समझाओ, थोड़ा और अच्छे से देखो। हमारे पास पांच ऑर्बिटल थे, हमारे पास थे one two three four five, क्योंकि एक ही बार समझो मजा आ जाएगा, कोई जरूरत नहीं बार बार मेहनत करने की। दो ऊपर तीन नीचे। आप मैंने अभी कहा कि टोटल ऑर्बिटल है सर पाँच, ऊपर कितने? दो। तो minus two by five release हुई नीचे आते समय। ऊपर बोलो टोटल कितने? बोलो फाइव, और नीचे कितने? प्लस थ्री। अब देखो हर ऑर्बिटल ने, ईच ऑर्बिटल ने इतनी एब्जॉर्ब की होगी, टोटल दो है तो इसको दो से मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आंसर आ जाएगा बोलो? प्लस सिक्स बाय फाइव, इधर टोटल कितने बोलो? तीन, तो तीन से मल्टीप्लाई कर दो, आंसर कितना आएगा? माइनस सिक्स बाय फाइव आ गया क्लियर? हो गया क्लियर आपका? हो गया क्लियर? हर ऑर्बिटल ने इतनी एनर्जी रिलीज की, हर ऑर्बिटल ने इतनी एनर्जी एब्जॉर्ब की, दो है तो टोटल आंसर आ गया प्लस सिक्स बाय फाइव, नीचे माइनस सिक्स बाय फाइव। बोला था ना ऊपर जितना उतना ही नीचे, जितनी एनर्जी रिलीज हुई उतनी एनर्जी एब्जॉर्ब हुई। बोलो क्लियर है सबको? ईच ऑर्बिटल ने कितनी एनर्जी रिलीज की सबको क्लियर है? बोलो जल्दी मैसेज करो, डेल्टा ओ डेल्टा ओ, हाँ या ना बता दो, हाँ या ना बता दो जल्दी से। क्लियर है सबको? ईच ऑर्बिटल ने टोटल कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब की सबको क्लियर है? मैसेज कर दो सब, अच्छे से बता दो, ठीक है ना? आगे बढ़ू। देखो अभी अभी और काम की चीज समझो। हमारे पास ग्राउंड स्टेट में पाँच थे, one two three four five, ये पाँच थे ग्राउंड स्टेट में। और आगे बढ़ जाता हूँ, ये था हमारा एक्साइटेड स्टेट, उसमें भी कितने थे? पाँच थे, ठीक है। अब देखो इसको मैं किसमें ब्रेक किया हमने, एक तो था ऊपर वाले दो ऑर्बिटल, नीचे वाले तीन ऑर्बिटल। देखो ऑक्टाहेड्रल एक सिमेट्रिकल, मतलब ऑक्टाहेड्रल में जो डी ऑर्बिटल है वो सिमेट्रिकल ही होते हैं। तो मैं ऊपर वाले को बोलूँगा ईजी और नीचे वाले को बोलूँगा टी टू जी। देखो इनका मतलब समझो, इनको बोला जाता है, इस सेट ऑफ डी ऑर्बिटल को टी टू जी बोला जाता है, ऊपर वाले को बोला जाता है ईजी। जी बोले तो जिरेड, जिन्होंने एमओटी पढ़ा उनको पता होगा, कुछ भी नहीं पता आपको तो ये याद रख लो, जो ऊपर वाले ऑर्बिटल है उसको कहा जाता है ईजी, मतलब कौन से, D X square minus Y square and D Z square. मतलब इसका मतलब होता है डबली डीजनरेट। डबली डीजनरेट का मतलब होता है दो ऑर्बिटल जो कि सेम एनर्जी के। डबली डीजनरेट का मतलब समझ में आया सबको, दो ऑर्बिटल जो कि सेम एनर्जी के है। और याद रखना नीचे को कहा जाता है ट्रिपल ई डीजनरेट, इसको कहा जाता है triple E degenerate, D X Y, D Y Z और डी एक्स जेड, इनके बीच में बैरी सेंटर है। ऊपर की तरफ कितने एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगे ये वाले, प्लस थ्री बाय फाइव और नीचे minus two by five delta O delta O, इन दोनों के एडिशन कर दो। देखो इनके एडिशन करके चेक कर सकते हो आप, minus sorry plus three by five delta O minus two by five delta O, कितना आंसर आएगा मैसेज करके बता सकता है कोई? इसका आंसर कोई बता सकता है? वन आएगा ना, इसका आंसर आएगा डेल्टा ओ, समझे? इसका आंसर डेल्टा ओ आएगा। बोलो क्लियर? इसीलिए मैंने बोला दोनों का डिफरेंस आपका आता है डेल्टा ओ। क्लियर है सबको? मैसेज करके बताओ क्या यहाँ, यहाँ तक की सारी बातें क्लियर है? सबके मैसेज आने चाहिए एकदम अच्छे से। तीन बाय फाइव डेल्टा ओ से दो बाय फाइव डेल्टा ओ निकालो तो एक बचेगा आपका, ठीक है।
हम्म ठीक है बच्चों, क्लियर है अच्छे से। अब देखो मुझे क्या पढ़ाना था, इससे भी काम की चीज क्या है सर, तो इससे काम की चीज अभी मैं बताऊंगा, बहुत काम की चीज है कि सर, कि सर ये तो साथ सर किसके लिए, देखो भाई ये किसके लिए था बताओ, ये किसके लिए था बताओ, ये तो था ऑक्टाहेड्रल के लिए। सर टेट्राहेड्रल के लिए उल्टा होगा, देखना भाई बहुत मजा आएगा। अभी टेट्राहेड्रल का भी बता देता हूं आपको, ठीक है बच्चों। देखो सर ये ग्राउंड स्टेट है, ये ग्राउंड स्टेट है डी ऑर्बिटल की, वन टू थ्री फोर, ये ground state of d orbital. Sir ये excited state of d orbital. आप खुद बताओ। अब बताओ टेट्राहेड्रल में लिगेंड फेस की तरफ से अप्रोच नहीं करते बच्चों, याद रखना। टेट्राहेड्रल में लिगेंड कहां से अप्रोच करेंगे, कहां से अप्रोच करेंगे बोलो, एच सेंटर से। एच सेंटर की तरफ अप्रोच करेंगे तो ऊपर की तरफ कौन जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा सर टी टू, जी मत लगा देना याद रखना। और नीचे की तरफ आएगा सर ई जी, ई आएगा सिर्फ, नीचे की तरफ सिर्फ ई आएगा। यहाँ पे जीरेड का कंसेप्ट नहीं है, यहाँ पे जी मत लगा देना, सबको क्लियर है। ऊपर टी टू जाएगा और नीचे ई जाएगा, ऊपर ट्रिपल ई डिजनरेट, नीचे डबल ई डिजनरेट, लेकिन जीरेड मत लगा देना, जी मत लगा देना, जो हमने ऑक्टाहेड्रल में यूज किया था। दूसरी इंपॉर्टेंट बात समझना, अब सर डिफरेंस बताओ तो मुझे बताओ, नीचे कित देखो पांच है, ऊपर कितने थ्री, तो minus three by five release होगी। देखो ऊपर, देखो अभी ऊपर की तरफ सर प्लस टोटल ऑर्बिटल कितने पांच, नीचे की तरफ कितने two, plus plus by plus two by five delta O minus three by five delta O. समझे या नहीं समझे बोलो जल्दी। इसकी स्प्लिटिंग, टेट्राहेड्रल की स्प्लिटिंग समझ में आई सबको? उल्टा है, इसके उल्टा, ऑक्टाहेड्रल के उल्टा, जल्दी बताओ। और यहाँ पे ओ मत लगा देना, यहाँ पे लगा देना टी, डेल्टा टी, टेट्राहेड्रल है ना डेल्टा टी, ठीक है ना बच्चों, यहाँ पे लगा देना डेल्टा टी, डेल्टा टी लगा देना। समझे या नहीं समझे? मैसेज करके बताओ, मैसेज करके बताओ। वापस से देखो, वापस से देखो, इधर देखो, देखो एकदम अच्छे से देखो, मैं आपको बहुत ज्यादा क्लियर कर देता हूँ। दो डायग्राम आपको दे दिए, ऊपर दे दिया दो, ऊपर दे दिए दो, सुनो ऊपर दे दिए सपोज यहाँ पे तीन है और नीचे दो है, इस तरह से, इधर ऊपर दो है और नीचे तीन ऑर्बिटल है। अब मुझे बताओ दोनों में से ऑक्टाहेड्रल वाला कौन सा है, तो आप बोलेंगे सेकंड वाला ऑक्टाहेड्रल है, फर्स्ट वाला टेट्राहेड्रल है। एक और चीज अगर आपने ऑब्जर्व की होगी तो सर इनका जो गैप है उसको हम डेल्टा टी बोलेंगे, ऑक्टाहेड्रल का गैप को हम बोलेंगे डेल्टा ओ। अब देखना दोनों में से स्प्लिटिंग सबसे ज्यादा किसकी होती है, तो याद रखना ऑक्टाहेड्रल की स्प्लिटिंग टेट्राहेड्रल से ज्यादा होती है, समझे? अरे थोड़ा सा दिमाग लगाओ, ज्यादा लिगेंड्स हो गए तो ज्यादा स्प्लिटिंग होगी, एक आइडिया आ गई सबको, ज्यादा लिगेंड्स हो गए तो ज्यादा रिपल्शन होगा, ज्यादा स्प्लिटिंग होगी। आपको समझ में आ रहा है बच्चों? मैसेज करो जल्दी से, मैसेज कर दो, क्लियरली बताओ, समझ में आया सबको? ज्यादा स्प्लिटिंग ऑक्टाहेड्रल में होगी। और याद रखना ये वाली चीज, याद रखना ये वाली चीज बच्चों, इसको बोलेंगे हम टी टू जी, इसको बोलेंगे ई जी। यहाँ पे देखो ई जी नीचे, तो यहाँ पे ई लिखेंगे, जी मत लिख देना, और ऊपर लिखेंगे T two, triple E degenerate और ये डबल ई डिजेनरेट। हो गया सबको क्लियर? अब इंपॉर्टेंट चीज, इंपॉर्टेंट चीज मैंने बोला था एनर्जी का, देखो वापस से लिख देता हूं मैं, ठीक है। देखो दोनों को समझो अच्छे से, ये मैं इधर लिख देता हूं ऑक्टाहेड्रल का, ये ई जी ऊपर टी टू जी नीचे। अब बोलो दोनों का, दोनों का बोलो एनर्जी नीचे कितनी आएंगी? सर नीचे आएंगी टोटल तो पांच है सर, ऊपर कितने दो, so minus two by five delta O नीचे आएंगी, ऊपर कितने जाएंगे तो आप बोलोगे सर देखो सर टोटल तो पांच है, ऊपर है बोले तो प्लस, और नीचे कितने तीन है, so three by five delta O, ये याद रख लेना, ठीक है ना। और मैंने टेट्राहेड्रल के लिए क्या बोल रखा है बोलो, ऊपर आएगा आपका टी टू, ऊपर आएगा टी टू, और भाई नीचे आएगा ई जी। और आप बताओ ई ई टी टू और ई, अब बताओ मुझे अच्छे से स्प्लिटिंग एनर्जी बताओ नीचे कितने आएंगे, तो आप बोलोगे सर देखो टोटल तो पांच है, तो माइनस फाइव, ऊपर कितने तीन, तो minus three by five delta T, और ऊपर की तरफ एब्जॉर्ब कितनी होगी जल्दी बोलो, plus two by five delta T, और दोनों का इनका डिफरेंस क्या आएगा, मतलब दोनों का डिफरेंस डेल्टा टी, इनका डिफरेंस आएगा डेल्टा ओ। बोलो क्लियर है splitting energy of octahedral and splitting energy of tetrahedral? बोलो यहां तक की बातें बच्चों सबको क्लियर है? बताओ ऑक्टाहेड्रल स्प्लिटिंग और टेट्राहेड्रल स्प्लिटिंग सबको क्लियर है? सबके मैसेज आने चाहिए, मुझे चेक करना है सबको समझ में आया क्या। ऑक्टाहेड्रल स्प्लिटिंग और टेट्राहेड्रल स्प्लिटिंग सारी सबके क्लियर है, क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है ना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। ठीक है चलो, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया, आगे बढ़े अभी। हाँ बोलो, किसी को दिक्कत नहीं ना कुछ? देखो अब एक रिलेशन याद रखना, रिलेशन जो कि आपके एग्जाम में आ सकता है। डेल्टा टेट्राहेड्रल जो होता है ना वो होता है आपका nine into tetrahedral is equal to four into octa, इसको याद रखो। अगर नो बार, अगर आपकी टेट्राहेड्रल की देखो nine into tetrahedral is equal to four into octahedral, तो आपको पता है अगर नौ बार टेट्राहेड्रल लो तो चार बार ऑक्टाहेड्रल लेने के बराबर है, तो डेफिनेटली ऑक्टाहेड्रल वाला ज्यादा होगा। या फिर बुक वाले कभी-कभी इसको इस तरह से लिख के देते हैं, ये आपको कोई याद, देखो भाई ये कैसे आया क्यों आया इसका आपको कोई लेना देना नहीं, एग्जामिनर कभी नहीं पूछेगा आपसे। या फिर इसको ऐसे याद रखो delta T is equal to four by nine delta O. चलो दोनों में से कोई भी याद रखो, आपको पूछेगा relation between octahedral and tetrahedral splitting, इस रिलेशन को याद रख लेना। बोलो क्लियर है बच्चों? बोलो हाँ या ना?
बोलो क्लियर है सबको? अब देखो कभी कभी क्या होता है पता है क्या, कभी कभी क्या होता है, मैं इसको इस तरह से लिखूँगा, देखो ऊपर था हमारे ऑक्टाहेड्रल की बात कर रहा हूँ, ठीक है, मैं ऊपर ईजी था, नीचे था टी टू जी, और सर देखो नीचे की तरफ कितना आया था, अरे बोलो जल्दी, नीचे की तरफ आया था माइनस टू बाय फाइव, ऊपर की तरफ गया था प्लस थ्री बाय फाइव। तो आप बोलोगे सर इसको सॉल्व करो, डेल्टा ओ देखा, डेल्टा ओ बहुत अच्छे से देखो, डेल्टा ओ, तो इसको सॉल्व करने के बाद आप बोलोगे सर 0.6 डेल्टा ओ आ रहा है और नीचे आ रहा है सर 0.5 डेल्टा ओ, ठीक है ना, 0.4 डेल्टा ओ, ठीक है ना बच्चों, 0.4 डेल्टा ओ, दोनों की एडिशन की तो सर आ रहा है 1 डेल्टा ओ, मतलब डेल्टा ओ आ रहा है। भाई ये क्लियर हो गया सबको, क्या किया मैंने जल्दी बताओ, ये वाली चीज क्लियर है, मैसेज कर दो जल्दी से। ऊपर वाले को बोल सकता हूँ प्लस 0.6 डेल्टा ओ, नीचे वाले को बोल सकता हूँ माइनस 0.6, अ, 0.4 डेल्टा ओ, तो ये भी हम लिख सकते हैं, तो इसमें कोई गलत नहीं है। अब याद रखना, अभी मैं बोल, मैंने क्या बोला, मैं, मैं ये देखो इधर देखो, अब मैं 1 डेल्टा ओ का मतलब होता है 10 डेक्यूरल, ये भी एनर्जी के यूनिट है, ठीक है, तो इसको घबराना मत। 1 डेल्टा ओ होता है आपका 10 डेक्यूरल। तो कभी-कभी एग्जामिनर क्या दे देता है पता है क्या, देखो 0.4 डेल्टा ओ का मतलब क्या होगा जल्दी बोलो, 4 डीक्यू, समझे, और 0.6 डेल्टा ओ का मतलब होगा आपका 6 डीक्यू, समझे या नहीं समझे बताओ जल्दी, हो गया क्लियर आपको। 1 डेल्टा ओ का मतलब होता है 10 डीक्यू, तो 0.4 डेल्टा ओ का मतलब होता है 4 डेक्यूरल, और 0.6 का मतलब होता है 6 डेक्यूरल। तो सारी चीजें सेम है, यानी कि कभी-कभी इस तरह से भी लिख के देगा। ओवरऑल कितना है बोलो, 10 डीक्यू, ऊपर की तरफ देखो, नीचे की तरफ माइनस फोर डी क्यू और ऊपर की तरफ प्लस सिक्स डी क्यू, समझे या नहीं समझे, सारी चीजें सेम है, समझ में आया सबको, चाहे वो डेल्टा ओ में दो या डेकोरल में दो, आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। बोलो सबको क्लियर है, मैसेज करके बताओ सारी चीजें क्लियर है, सब बताओ, सब सबको क्लियर है क्या, सबको क्लियर है? कभी-कभी वो यूनिट चेंज करके दे देगा, सो उसमें कोई घबराने की ज्यादा जरूरत नहीं है, ठीक है ना। हम्म, चलो अभी क्या करो, सब रिजॉइन कर लो, रिजॉइन कर लो सब, वरना कट हो जाएगा, ठीक है, रिजॉइन कर लो।